नमस्कार दोस्तों मेरा नम डॉक्टर राहूल भारगवे मैं एक हीमिटॉल्जिस्ट हूँ आप सोच रहों कि हीमिटॉल्जिस्ट क्या करता है यह कौन सा डॉक्टर होता है एक यह नई प्रकार का डॉक्टर है जो शायद 1999 में जिसका जनम हुआ था इस देश में पर अमरीक फेथ कुन से कोई भी प्रॉब्लम हो लाल कुन कम हो गया हो जिसे जादा हो गया पॉलिसाइट हीमिटॉल्जिस्ट आए दिन रोज देखता है देश में आज भी 65% लोग एनीमिया से ग्रसेत हैं हमको एक एक लोगों को हीमोगलोबिन को 12 तक पहुचाना है और देश को एनीमिया मुक बनाना है यह हीमिटॉल्जिस करता है साथ ही में हीमिटॉण ओन्कॉल्जिस्त मतलब हीमिटॉण को जिसमें लिंफोमा मतलब गाठों का जिससे लिंफोमा कहते हैं माइलोमा जिसे हम बोन का कैंसर अक्षार हड़ी का टूट जाना या बैक में पेन रहना इसका कैंसर यह भी हीमित अपाल्जिच के लिंफोमा माईलोमा खूं का कम हो जाना पैंसाइटोपीनिया मैंलोडिस्प्लास्टिक syndrome thalassemia sickle cell यह सारी बिमारियां हीमिटॉल्जिस देखता है और हीमिटॉल्जिस से भी नहीं करता है हीमिटॉल्जिस साथ में बोन मेरो हीमिटॉल्जि में शुरुवात से जो पेशेंट को देखता है वह ट्रांस्प्लांट करके उनको क्योर कर पाता है तो इसलिए आ रहे हैं ताकि आपके जीवन को सुध्रण कर पाएं मैं सारी चीजें नहीं कर सकता मैं से 25 कैंसर को देखता हूं उसमें जो आज सुभे लेटर सर्च हुई है वो मरीज़ों तक पचाने का हमारा करतावे रहता है तो इसलिए अगर आपको ब्लड से संबंदित कोई भी परेशानी है संपर करें सो देट हम ब्लड कैंस कर दो